है गाइस वेलकम तू मैं चैनल तोड़े आपको मेरी अप्लोड वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए चलिए स्टार्ट करते हैं पहले हम पाउल लेंगे दो काटोरिया दा स्टैंड बनाएंगे और फिर मैंने काटोरी ली है उसमें गी लिया है अब देख सकतो हैं मैंने क recipes ृ अपकिना लिया है हम फिर इससे सट अप करेंगे अच्छे से यह कॉटन लेंगी और उसे इस खी में अच्छे इसे डिप कर देंगे ताकि इसमें घी लग जाए और इसमें हम जो आग जलाएंगी वो जल जाए तरीके से अच्छे से डिप कर लेना इसकी नोग भी यह देखिए और फिर हम इसे कॉटन को जलाएंगे यह देखिए यह इस तरीके से जला लिया इसे इस स्टैंड अच्छे से करेंगे वैसी इसी कोरी में भी बन जाता है बट मैं इसे प्लेट से बना रही हूँ प्लेट ढग देंगे अच्छे से स्टैंड बना करके इस पर रख देते हैं फिर हम इससे एक घंटे के लिए यह चोड़ देंगे मैं इससे बस आदी घंटे के लिए चोड़ूँगी मिझे थोड़ा सच चाहिए है यह अच्छे से आब आदी घंटे के बाद इसमें सारा पॉडर आ जाएगा जम जाएगा अब मैं इससे आदी घंटे के बाद हटा रही हूँ यह देखिए इस तरीके से इसमें सारा कोल इखटा हो गया है पर हम इसे स्क्राच करके निकाल लेंगे यह काफी असानी से निकल आता है इस तरीके से यह अच्छे से निकल आ रहा है इससे हमारी प्लेट भी खराब नहीं हुई आप देख सकते यह असानी से निकल आया है और फिर हम इसे किसी भी कंटेरन में डाल के स्टोर कर सकते हैं तरीके से आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो अगर आपके मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें थैंक यू फर वाचिए